दोस्तों, आज मैं एक ऐसी ज़बरदस्त होम रेमेडी आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ, जिसके इस्तेमाल से आपके बाल तुरंत ही झड़ना बंद हो जाएँगे। साथ ही बालों में घनापन आएगा और आपके बालों की लंबाई जो है दुगनी तेज़ी से बढ़ने लगेगी और साथ ही साथ ही बालों की जड़ों को मजबूत करता है। तो चलिए देख लेते हैं कि इस रेमेडी को बनाने के लिए किन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत लगने वाली दोस्तों। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके जल्दी से बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस मैं रोज़ आपके साथ में शेयर करती हूँ। दोस्तों, सबसे पहला इंग्रेडिएंट मैंने यहाँ पे लिया है एलोवेरा की फ्रेश पत्ती। एलोवेरा बहुत ही फ़ायदेमंद है हमारे बालों के लिए, स्किन के लिए और हमारे हेल्थ के लिए भी। बहुत पुराने समय से ही एलोवेरा का इस्तेमाल लोग करते आ रहे हैं। आयुर्वेद में भी एलोवेरा का बहुत ही ज़्यादा महत्व है, इसीलिए तो बहुत सारी दवाइयाँ बनाने में एलोवेरा का इस्तेमाल करते हैं। एलोवेरा का जेल हमारे स्किन के लिए भी उतना ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है दोस्तों, और इसीलिए तो ये हमारे लिए किसी वरदान से कम नहीं है। तो जो दोस्तों, जब भी आप एलोवेरा की फ्रेश पत्ती काटें उसको खड़ा रखें कम से कम तीन से चार मिनट के लिए। और जो येलो सब्सटेंस आप देख रहे होंगे प्लेट के ऊपर, तो येलो सब्सटेंस जो है वो निकलता है, जो कि हमारे स्किन के लिए अच्छा नहीं होता है, तो उसको पूरा निकाल दें। उसके बाद पत्ती को वॉश करके यूज़ करें। एलोवेरा में विटामिन सी, विटामिन ई होता है, साथ ही विटामिन बी वन और बी ट्वेल्व होता है, जो कि हमारे स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। दोस्तों, पोषक तत्वों का भंडार है एलोवेरा जेल। आजकल बाल झड़ने का मेन कारण क्या है दोस्तों? बहुत ज़्यादा केमिकल वाली चीज़ों का इस्तेमाल करना। और इस रेमेडी में आप बिल्कुल भी बाजार वाले जेल का इस्तेमाल ना करें, आप फ्रेश पत्ती से निकला हुआ जेल का ही इस्तेमाल करें। जितना हो सके केमिकल की चीज़ों से दूर रहे दोस्तों, क्योंकि उम्र से पहले आजकल बहुत सारे लोगों के बाल सफ़ेद हो रहे हैं। प्री मैच्योर हेयर ग्रेइंग की समस्या देखी जा रही है आजकल यंगस्टर्स में भी। पुराने समय में आपने देखा होगा, हमारी दादी नानी के समय में उनके बाल बहुत लेट से सफ़ेद होते थे, लेकिन आजकल लोगों के बहुत जल्दी बाल सफ़ेद हो रहे हैं। यदि कितने भी बाल ख़राब हो चुके हैं, लेकिन आप चिंता ना करें दोस्तों, इस रेमेडी का आप इस्तेमाल करें। फ्रेश पत्ती से निकला हुआ एलोवेरा जेल का इस्तेमाल करें। ये जेल 100% प्योर होता है, किसी भी तरीके का केमिकल इसमें नहीं होता है। बस हफ्ते में एक बार एक पत्ती को आपको काटना है और अपने बालों पर इसे इस्तेमाल करना है। इसे कैसे और कब इस्तेमाल करना है वो आगे इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी, तो वीडियो को बिना स्किप किए आप पूरा ज़रूर देखें। अगर आपके बाल लंबे हैं तो दो पत्ती का इस्तेमाल करें और अगर आपके बाल छोटे हैं तो एक पत्ती का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर इस रेमेडी में मैं छिलके के साथ ही एलोवेरा जेल का इस्तेमाल कर रही हूँ, क्योंकि इसकी जो छिलका होता है वो भी पोषक तत्वों का भंडार होता है दोस्तों। ढेर सारे प्रोटीन, ढेर सारे मिनरल होते हैं, तभी तो आयुर्वेद में इसे औषधि माना गया है दोस्तों। ये रेमेडी आपके बालों को सिल्की बनाएगी, शाइनी बनाएगी, आपके बालों को मजबूत बनाएगी। एक ऐसा हर्बल पैक आपके साथ में शेयर कर रही हूँ दोस्तों, जो आपके बालों की ग्रोथ को दुगनी तेज़ी से बढ़ाएगा। ये जो हेयर पैक है दोस्तों, ये आपके बालों को तो झड़ने से रोकेगा ही, साथ ही साथ सफ़ेद हो रहे बालों को भी जड़ से काला करने की ताकत रखता है। जो कुछ कुछ बाल सफ़ेद हो रहे हैं उनमें भी कालापन आएगा और आपके बालों में मजबूती भी आएगी। बेस्ट रिजल्ट्स के लिए हफ्ते में एक बार इस पैक को आप ज़रूर लगाएं। जब भी आपकी छुट्टी हो उस दिन आप इस पैक को लगाएं। कम से कम आधा घंटा इस पैक को आप लगा कर रखें। आधे घंटे के बाद में आप हेयर वॉश कर सकते हैं। जो अगली चीज़ मैं इसमें डालने वाली हूँ वो है मेथी और कलौंजी। मेथी और कलौंजी दोनों ही हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है दोस्तों। किसी न किसी रूप में इन्हें अपने बालों पर ज़रूर आप इस्तेमाल करें। चाहे तो आप मेथी का तेल लगाएं या मेथी को आप पानी में उबाल कर उसका टॉनिक आप अपने बालों पर लगाएं, या फिर चाहे तो किसी भी हेयर पैक में एक चम्मच मेथी के बीजों को आप ज़रूर डालें। कलौंजी और मेथी दोनों ही मैंने यहाँ पे एक एक चम्मच लिया है। और कलौंजी भी हमारे बालों के लिए बहुत ही इफेक्टिव है दोस्तों। सौ बीमारी की एक दवा है कलौंजी। हो सके तो कलौंजी का रोज़ाना खाने में भी आप सेवन करें, थोड़ा सा खाना है आपको, और आपके बालों पर लगाने के लिए भी इसका इस्तेमाल करें। इसका एप्लीकेशन भी करें, कंजम्पशन भी करें, दोनों ही हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। मैंने यहाँ पे ले लिया है ग्राइंडिंग जार, जिसमें एलोवेरा की पत्ती जो मैंने काट करके रखी थी वो इसमें डाल रही हूँ। साथ ही इसमें एक चम्मच मेथी के बीज, एक चम्मच कलौंजी डाल दें और इन्हें पीसते समय आप पानी बिल्कुल भी ना डालें, क्योंकि एलोवेरा जो है दोस्तों बहुत ही जूसी होता है। इतना ज़्यादा मात्रा में इसमें पानी का कंटेंट होता है कि आपको अलग से पानी डालने की ज़रूरत इसमें नहीं पड़ेगी। अब अच्छी तरीके से ग्राइंड करके इसका स्मूथ पेस्ट आप बना लें। ये रेमेडी आपके हेयर ग्रोथ को स्टॉप करेगी, आपके बालों से जुड़ी हर समस्या को ये दूर करेगी। बाल चाहे कितने भी कमज़ोर हो गए हों दोस्तों, इस रेमेडी को आप ज़रूर लगाएं। आपके बालों में ऑयलिंग भी उतनी ही ज़रूरी है। आजकल लोग ऑयलिंग करना भूल जाते हैं, लगाते नहीं हैं, जबकि सप्ताह में आपको दो बार ऑयलिंग ज़रूर करनी चाहिए, मिनिमम दो बार, मैक्सिमम आप तीन बार भी कर सकते हैं। रात भर अपने बालों पर आप ऑयल लगा कर रखें, नेक्स्ट डे मॉर्निंग आप बालों को वॉश कर सकते हैं। ये जो पैक है थोड़ा सा गाढ़ा है दोस्तों, तो अब हम क्या करेंगे, इसे हम छान लेंगे, क्योंकि ये छोटे-छोटे से दाने हैं वो हमारे बालों पर अटकने ना पाए। छाने ज़रूर दोस्तों, क्योंकि अगर आप छानेंगे नहीं तो ये छोटे-छोटे से जो दाने हैं वो आपके बालों पर उलझेंगे और आपको परेशान करेंगे। इसके बाद आपको इस रेमेडी को आपके बालों की जड़ों पर लगाना है और आधे घंटे बाद आप साफ पानी से हेयर वॉश कर सकते हैं। कोशिश करें बाल धोने के लिए आप शैम्पू का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि एलोवेरा जो है ना दोस्तों, ये आपके बालों को इतना ज़्यादा सिल्की और सॉफ्ट बना देगा कि आप खुद इसका रिजल्ट देखकर हैरान हो जाएंगे। कमज़ोर बालों को रिपेयर करने का काम करेगी रेमेडी, नए बालों को उगाएगी। कलौंजी, मेथी और एलोवेरा तीनों ही चीज़ें हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है दोस्तों। सप्ताह में दो बार आप तेल लगाएं और एक बार इस रेमेडी को लगाएं, आपको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। सारी परेशानी आपकी आपके बालों से जुड़ी सभी दूर हो जाएगी। इस रेमेडी को आप चाहें तो अपने हाथों की मदद से लगाएं या फिर कॉटन बॉल या कॉटन पैड की मदद से भी इस रेमेडी को अपने स्कैल्प पर आप लगा सकते हैं। तो दोस्तों इस रेमेडी को आप भी ज़रूर ट्राई करें, रेमेडी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। साथ ही यदि वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हो सके तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, ताकि आपके ज़रिए उनकी भी मदद हो जाए। Thank you so much for watching this video friends. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।